देश की राजधानी दिल्ली में लगातार कुरोना वाइरस के नए मामलों में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। आपको बता देए कि सनिवाव को दिल्ली के स्वास्त विभाग ने नए मामलों के आकलों को साजा किया। जिसमें बताया गया कि दिल्ली में बीते 24 गंटों में COVID-19 के 489 नए मामले सामने आये हैं। तो वही संक्रमर से एक मरीज की मौत हो गई। विभाग के मुताविक संक्रमर दर 2.06% दर्ज किया गया है। इसी के साथ दिल्ली में COVID-19 के कुल मामलों की संख्या बढ़कर 19,3189 हो गई है। जबकि वायरस से मढ़ने वालों की संख्या 26,200 के पार पहुँच गई है। तो वहीं देश में कुरूना संक्रमर की इस्तिती फिलाल नियंत्रन में बनी हुई है। आपको बता दे कि 24 घंटे में कुरूना संक्रमर के 2300 नए मामले सामने आए हैं। तो वही 25 मौते हुई है। सक्रिय मामलों की बात करे तो 14,996 है। दैनिक संक्रमण की दर 0.47 प्रिस्ट और सब्ताहिक संक्रमण की दर 0.5 एक प्रिस्ट है वीरी रुपोर्ट आईपियन